जा कहिए का फिरसी भाषन में जो है पाकिस्तान आ जा रहे हैं। मोदी जी का भाषन हम सुनते ही नहीं है। क्योंकि देश को अगर कोई बर्बाद कर रहा है। मैं पाकिस्तानी हूँ, ठीक है। एक कंग्रेस है बीजेपी है। कंग्रेस का कोई भी ने तब पाकिस्तान में बिर्यानी नहीं नहीं खा रहे है। तो अगर हम लिटके देते हैं, अगर रहूल गांदी पाकिस्तान में गये होते हैं नावाज सरीव के बेटी के सादी में, तो सारे आंध भाग उसको अतंग वादी सब बोलते है। कि मंदिर मस्जिद बने ना बिगड़े, सोंची रईया बनी रहे और देश की जनता भाड में जाए, आपन सत्ता बनी रहे। मोदी जी बस यही जानते हैं। लालू यादा बोले देना कि परिवार वाला ही परिवार का दर समझता है। जिसके पास परिवार का दर नहीं समझता है। आज हमको हाट एटेक से जादे हमारे परिवार का दर सता रहता है। क्योंकि हमारे पास परिवार है। समझे। अगर जिसके पास परिवार ले वो क्या दर सता आगा उसको। नमिश्कार में फरेदबस और आप देख रहे हैं उल्टा चश्मा यूसी। देखें मोदी जी को क्या हो गया। मतलब भारत के प्रधान मंदरी लगतार मस्धित मंदित करते हुए नजर आ दें। मगर आप तो पाकिस्तान को भी बीच में ला दी है। मतलब क्या वो इतना डर गए हैं। बात-बात में पाकिस्तान वर्ड आ जाता है। हैं जो चाहती है कि भारत क 와ं साट करेंगे हमारे साथ बहुत सारे लोग हैं पत्ना पत्रिया भासन हैं सबस्क्राइमिये क्या और सुने ही डेश को तो अगर कोई बरबाद कर रहा है तो मोदी जी का भासन बरबाद कर रहा है देश की जनता जैसे टीवी खोलती है ना अज आपको पता है कि हमारे घर में भी भाजपाई बैठा हुआ है जिसका नाम है टीवी टीवी जैसे ही खोलिएगा कुछ भाजपा के पत्रकार लोग है मोदी मोदी करना शुरू कर देंगे अंहीं तो मोदी जी कहें अगर रेलियी हो रहा हुए तो घ्यपां संख्यकों वंचितों के शुशन पे बात करेंगे मोदी जी बात क्येंगे पाकिस्तान ड़ंद्व मुसंलमान राम मंदिर मस्जिद सबत都有 है आपको हम प्रदान मंतरी क्यों चुनेते हैं देश समेहगाई खतम करने के लिए देश से बेरोजगारी खतम करने के लिए लेकिन आप मंदिर मस्जिद किये जा रहे हैं तो मैं मोदी जी को कहना चाहूंगा कि मंदिर मस्जिद बने ना बिगड़े सोंची रअवनी रहे और देश की जंता भाड में जाये आपंध सत्ता बनी रहे मोधी जी जानते हैं अब तो आटा का इंपोर्ट करने भी रो रही है और हम पकिस्तान से मोदी जी तुलना कर रहें इस सबसे वड़ी बात हमारा सर्म की बात है। हमें तुनला अमिर्का सिक करना चाहिए लेकिन ये पकिस्तान से मोधी जी मिले है पकिस्तान चाहता है कि देश मोधी का सरकार हो मैं मालोगता है एक्जामपल समझाता हूं सबके पास common sense है देश के उवाओ समझे अंधभक्ति में नहीं बोले मैं पकिस्तानी हूं ठीक है एक क मैं पकिस्तान हूं मैं पकिस्तान उंडीकुंडा हो माफिया हूं मैं जिसके भी साथ उलिखेंग हो बातनाम हो जाए पी कंग्रेस जित्ती है पकिस्तान जिंदाबाद के नारा लगता है क्यों ताकि कंग्रेस बदनाम हो और बीजेपी के सरकार आए इसलिए बलते है देश को इवा अपना अगर पकिस्तान चाहता कि देश में कंग्रेस की सरकार हो तो कंग्रेस जित्ती तब जिंदाबाद के नारे लगती ठीक है और इतने मंदिर में काथ लाएम के तो मुसल्मान को माले गलत है तो मुस्लिम उसे प्सद्राइब तो देश भग तो नवाज सरीब के साधी में अगर मोधी जी गाए तो देश भग अगर रहूल गांदी पकिस्तान में नवाज सरीब के बैटी के साधी में तो सारे अंध्भग उसको अतंग वादी से बोलते हैं वाली कंपणी से बीजेपी केतना फंड लीव आपको खुद बता है और आप जहां तक पाकिस्तान की बात रही तो कॉंग्रेस का कोई भी नेता पाकिस्तान में जागे बिरियानी नहीं खा रहा है ठीक है बीजेपी का खुद मोदी जी माने परदान मंतरी जी जाके पाकिस्ताने बिरियानी खा ले एक ही नारा एक ही नाम जूट बोलो सुबसाम अब पकड़े जाओ तो जाए स्री राम यहीं लोग करते हैं और कुछ नहीं करेंगे मोदी का विकास करा सुनाये अरे पहले तो गुलाम होता था अभी मोवाल का जूगा को गुलाम करवा रहा है मोदी जी खाता भी था खिलाता भी था वे रोजगारी हाटा दिया था अरे पंद्रह आज में बोलके कुछ नहीं होगा मोदी मोदी क्या है था मोदी क्या था जल में डाल रहा है परिया है वह जाच गानधी जब बोले थे कि इनका जाच गाने के लिए लगा कि रहुट चाहिए बहुत इसलिए बोला जाच करने कि रहुत परिवार वाले है परिवार या ओपने साथ परिवार को भी रख्ठा करतें मोदी के नहीं मैं सही डाऊंगा मैं परिवारन कोफेना और प्रता मोदी जी हम लगाने वाल मुदी जी का हो गया हाट कि क्या परिवार नहीं है तो क्या हमारे पास परिवार है समझे अगर जिसके पास परिवाद लें वो क्या दरसत आगा उसको डॉक्टर मन मोहन चिंग जब बयान दिये थे उसमें लिखा था फर्स्ट प्राइवरिटी ऑफ मैनोरिटी ठीक है तो उस टाइम उस टाइम जब हम पुछे थे कि बताये वोट इस दा मीनिंग ऑफ मैनोरिटी नोट आउनली मुस्लिम लेकिन वहां पे सीक, हिसाई और अतिपिश्रा को भी जाला था ता आप बताये तेलंगन और हैथराबाद में क्यों डाले मुस्लिम को बशिमें बताये जरा हम क्या समझे अब जब आप फर्स प्राइवरिटी आप मानोरिटी करते हैं से सुतकाहिसाब को अंगरे साभी तक कहा देपाया है